आज मैं सचमुच बड़ा ही खुश हूँ। उषा मेरी दोनों बेटियाँ एक ही घर में ब्याह कर जा रही हैं। अब ये दोनों बहनें आगे भी उम्र भर एक साथ ही रहेंगी।
हाँ, लेकिन आपको ये कुछ अजीब नहीं लग रहा? बड़ी बहन की शादी छोटे भाई से और छोटी बहन की शादी बड़े भाई से, मतलब अब छोटी बहन बनेगी जेठानी।
इसमें क्या अजीब उषा, बच्चों की पसंद है और जो बच्चों की पसंद वही माँ बाप की। और वैसे भी कुंडली भी छोटे से बड़े की मिली है। अब तुम ये सब भूल जाओ और शादी की तैयारियों में लग जाओ।
फिर सबकी रजामंदी से उनकी एक ही दिन बड़े धूमधाम से शादी हो जाती है। पूनम का पति दीपक और छोटी बहन का पति नीरज होता है। लेकिन पूनम थोड़ी आलसी थी। वो शादी से पहले भी ज्यादातर अपना हर काम अपनी छोटी बहन पर डाल देती थी, लेकिन यही आदत वो ससुराल में आकर भी रखती है। मैं जानती हूँ पूनम बहू कि तुम अपने घर में बड़ी थी, लेकिन यहाँ तुम्हारी छोटी बहन अंकिता तुम्हारी जेठानी है, इसलिए अब तुम्हें इसका कहना मानना ही पड़ेगा। मैं नहीं चाहती कि तुम मायके की तरह उस पर यहाँ भी रौब झाड़ो। अरे नहीं नहीं माँ जी, मैं अच्छे से जानती हूँ कि ये मेरी जेठानी जी हैं और मैं इनकी बड़ी इज्जत करती हूँ। हाँ हाँ, सब जानती हूँ, तेरे ये सब नाटक कई दिनों से देख रही हूँ। तू आराम से कमरे में बैठकर टीवी देखती रहती है और ये बेचारी है जो चुपचाप तुम्हारा सारा कहा मान लेती है। अब मेरी बात कान खोलकर सुन, रात का खाना तू बनाएगी और बर्तन अंकिता धो लेगी, समझी? ठीक है माँ जी, इसमें भला मुझे क्या प्रॉब्लम हो सकती है। लेकिन पूनम थी कि कहाँ सुधरने वाली थी। वो रसोई में गई तो फिर से उसके ड्रामे शुरू हो गए। हाय रे तेरी फूटी किस्मत पूनम, जो कि तू अपनी बहन की देवरानी बनकर आ गई। कोई नहीं, अब सासू माँ का ऑर्डर मिला है तो खाना तो बनाना ही पड़ेगा ना। अब किसी को क्या ही पड़ी है मेरे सिर दर्द की। अरे तुम्हें सर दर्द है तो रहने दो, कोई बात नहीं, खाना मैं बना लूंगी। और तुम सबको जाकर बोल देना कि खाना तुमने बनाया, ऐसी किसी को पता नहीं चलेगा। अच्छा चल ठीक है, फिर मैं आराम कर लेती हूँ, thank you. हाँ, एक बार फिर पूनम उसे बेवकूफ बना देती है। इसी तरह उसे बेवकूफ बना देती और उससे अपना हर काम प्यार से निकलवा लेती। लेकिन ये सब देख उनकी सास उर्मिला को बड़ा गुस्सा आता है। ये पूनम बहू ना जानबूझकर ड्रामे करती है और मैं अच्छे से जानती हूँ कि सुबह और दिन का खाना तू बनाती ही है, लेकिन रात के खाने की ड्यूटी मैंने उसे दी थी, लेकिन वो इससे भी बच जाती है और कोई ना कोई बहाना बनाकर तुझसे ही सब काम निकलवा लेती है। मैं जानती हूँ वो तेरी बहन है, इसलिए तुझे उसकी फिक्र है, लेकिन जब उसे ही तेरी कोई परवाह नहीं तो फिर तू क्यों उसकी इतनी चिंता करती है? और अगर तुझे मेरी बातों पर यकीन नहीं तो कल सुबह तू बस अपनी तबीयत खराब होने का नाटक करना, फिर देख ड्रामा। अगली शाम अंकिता बिल्कुल वैसा ही करती है। शाम के आठ बज जाते हैं, लेकिन वो अपने कमरे से बाहर नहीं आती। ये देख पूनम चिंता में आ जाती है और वो उसके कमरे में जाती है। क्या हुआ, तू अभी तक कमरे में ही पड़ी है? तू जानती है ना डिनर बनाने का टाइम हो रहा है और डिनर तू ही बनाती है, मैं तो सिर्फ सर्व करती हूँ ताकि सबको लगे कि वो मैंने बनाया है।
हाँ लेकिन वो क्या है ना, आज मेरी तबीयत ठीक नहीं है, इसलिए आराम कर रही थी। हाँ भाई, ठीक है, तू जेठानी है, तू तो आराम से भी उठ सकती है, बीमार भी हो सकती है, लेकिन मेरा क्या है? मेरे हाथ की कलाई में इतना दर्द हो रहा है, लेकिन मैंने किसी से कुछ नहीं कहा। खैर छोड़, तू यही चाहती है ना कि डिनर बनने में देर हो जाए और फिर सासू माँ मुझे ही सब बातें सुनाए। कोई नहीं, सुन लूँगी मैं दो बातें। ये सुनकर अंकिता को अपनी बहन पर तरस आ जाता है और वो एक्टिंग छोड़कर फिर से डिनर बनाने चली जाती है। और एक बार फिर अंकिता अपनी कलाई में दर्द का बहाना लेकर उस पर गर्म पट्टी बांधकर बैठ जाती है। देख लिया अंकिता तूने अपनी बड़ी बहन उर्फ़ देवरानी का ड्रामा। वो तुझे एक भी दिन बिस्तर पर पड़ा हुआ नहीं देख सकती। ये कहकर उसकी सास वहाँ से चली जाती है। फिर जब डिनर सर्व करने की बारी आती है तो पूनम झट से रसोई में आती है। लाओ लाओ, डिनर बन गया ना? अब ऐसा करो, आप जल्दी से जाकर डाइनिंग टेबल पर बैठ जाओ, ताकि सबको ये लगे कि ये खाना मैंने बनाया है। जाओ जाओ, जल्दी फिर पूनम सबके लिए खाना परोसती है, लेकिन उनकी सास गायत्री जैसे ही पहला निवाला खाती तो पूछती है, पूनम बहू, क्या सच में ये खाना तूने ही बनाया है ना? ऑफ़ कोर्स माँ जी, ये भी कोई पूछने वाली बात है, ये मैंने ही बनाया है। ये सुनकर अंकिता को गुस्सा आ जाता है और वो कहती है, आप झूठ क्यों बोल रही हो देवरानी जी? ये खाना तो मैंने बनाया है और माँ जी ने तो मुझे खुद देखा है खाना बनाते हुए, और तुम्हारी कलाई में वो जो चोट लगी थी वो एकदम से ठीक कैसे हो गई? अच्छा वो वो मैंने गर्म पट्टी बांधी थी ना, उससे ठीक हो गई। ओहो, लगता है अब कुछ ऐसा ड्रामा करना पड़ेगा कि अगले कुछ दिनों तक इसे ही घर के सब काम करने पड़े, मुझे कुछ भी काम ना करना पड़े और मैं मस्त आराम कर सकूँ। अंकिता के ढील के कारण अब पूनम को आराम की आदत लग गई, जिस बात से गायत्री अच्छे से परिचित थी, लेकिन अब तो उसकी खुद की सगी बहन अंकिता भी उसके ड्रामों से परेशान हो चुकी थी। ऐसे ही समय बीतता है। एक रोज पूनम जानबूझकर मार्केट में सब्ज़ियाँ लेने के बहाने चली जाती है और लौटते वक्त अपने हाथ पर प्लास्टर बंधवा लेती है, जिसे देख उसकी सास कहती है, अरे ओ नौटंकी, अब ये क्या तेरा नया ड्रामा है? अरे ये क्या हुआ तुम्हें, ये चोट कैसे लगी? अब क्या ही बताऊँ जेठानी जी, मैं रास्ते से सब्ज़ी लेने बाज़ार जा रही थी कि पीछे से एक ऑटो वाला मारकर चला गया और हाथ में ये फ्रैक्चर आ गया। डॉक्टर ने कहा है अब कम से कम पंद्रह बीस दिन तक आराम करना होगा। उफ, बहुत दर्द हो रहा है। <laughs> ये कहकर पूनम रोते हुए अपने कमरे में चली जाती है। अच्छे से जानती हूँ मैं, इसे घर का काम ना करना पड़े इसलिए नकली प्लास्टर चढ़वा कर आ गई। माँ जी उन्हें सच में लगी है, वो मुझसे इतना बड़ा झूठ नहीं बोलेगी। आहा, कितना मज़ा आ रहा है, अब तो मैं कई दिनों तक आराम करूँगी। अंकिता जब पूनम के कमरे के बाहर से गुजर रही होती है तो वो पूनम को दोनों हाथ उठाए नाचते हुए देख लेती है। हे भगवान, इतना बड़ा झूठ, इसने फिर से मुझे धोखा दिया। तभी गायत्री भी वहाँ आ जाती है और वो भी उसे देख लेती है और गुस्से में उसके कमरे में जाती है। अरे ओ ड्रामेबाज औरत, अगर इतनी ही मेहनत तू काम में कर लेती तो तेरी बहन को भी थोड़ा आराम मिल जाता। उन दोनों को यूँ अचानक देख पूनम घबरा जाती है।
अब अरे आप दोनों यहाँ, वो वो मैं ना हाथ की एक्सरसाइज कर रही थी, वो डॉक्टर ने बोला था। डॉक्टर ने ये भी बोला है कि तेरा हाथ काटना पड़ेगा। छी, मुझे तो तुझे अपनी बहन कहते हुए भी शर्म आती है। मैंने तेरे लिए कितना कुछ किया और एक तू है जो मुझे बचपन से आज तक बस धोखे पर धोखा देती रही। मुझे माफ़ कर दो, मैंने ये सब काम से बचने के लिए नाटक किया था। मेरी बहन तू भी मुझे माफ़ कर दे, अब से मैं कभी ऐसे ड्रामे नहीं करूँगी। मैं तुझे अब एक ही शर्त पर माफ़ करूँगी, अगले तीन महीनों तक घर के सब काम तू अकेले ही करेगी और मैं और माँ जी अब सिर्फ़ आराम करेंगी। अपनी छोटी बहन और जेठानी जी की बात मानने के अलावा अब उसके पास और कोई चारा भी नहीं था। उसने उन दोनों की बात मान ली और अब अगले तीन महीने तक जहाँ अंकिता सिर्फ़ आराम करती है तो वहीं पूनम घर के सब काम अकेले ही करती है और उस दिन के बाद वो अब कोई ड्रामा
अरे अंकिता, जरा जल्दी करो, ऑफ़िस भी जाना है।
हाँ हाँ बस दो मिनट, बस अभी लाई। अब तब तक आप चाय पियो ना।
अरे चाय तो कब की खत्म हो गई, वैसे नाश्ते में क्या है आज?
आलू के पराठे, बस अभी लाई।
अरे यार, आलू के पराठे बना रही और चाय पहले दे दी, पराठों के साथ ही देनी चाहिए थी चाय।
अच्छा तो दोबारा बना दूँ?
अरे भाभी, आप पराठों पर फोकस करो, भैया के लिए चाय मैं बना देता हूँ। तो क्या बनाएगा? अंकिता बना लेगी ना? भैया, अगर हम दोनों जॉब करते हैं तो भाभी भी तो वर्किंग है ना, बल्कि उन्हें तो घर के काम भी निपटाने होते हैं, ऑफ़िस जाने से पहले। तो अगर हम उनकी थोड़ी मदद कर देंगे तो अच्छा ही रहेगा ना।
सुनील की बात सुनकर अंकिता को बहुत अच्छा लगा। अनिल और सुनील सगे भाई थे। घर में उनके अलावा उनकी माँ माला और अनिल की पत्नी अंकिता थी। अनिल और सुनील दोनों भाई पेशे से सॉफ्टवेयर इंजीनियर थे और अंकिता भी एक दूसरी कंपनी में सॉफ्टवेयर इंजीनियर ही थी। अंकिता की शादी को अभी सिर्फ़ एक महीना ही हुआ था। अंकिता दिन भर ऑफ़िस में काम करती और फिर अपने ससुराल में सबको खुश रखने की कोशिश में लगी रहती। वैसे तो उसके ससुराल में सभी लोग अच्छे थे, पर उसका देवर सुनील बहुत समझदार था और वो हमेशा अंकिता की हेल्प करने की कोशिश करता था। फिर उसी दिन डिनर के वक्त।
माँ, मेरे मन में एक बात थी।
हाँ बोलना।
अंकिता बेचारी ऑफ़िस भी जाती है और फिर घर का काम भी करती है, उस पर बहुत प्रेशर है। क्या बात है भैया, आपको कब से भाभी की फ़िक्र होने लगी है?
<laughs> सुनील भैया, मैं तो खुद हैरान हूँ। अच्छा तो फिर आपने क्या सोचा? कल से मेरी मदद करोगे क्या किचन में?
अरे पहले पूरी बात तो सुनो। आ, ये सही है कि अंकिता की मदद के लिए कोई तो होना ही चाहिए। बिल्कुल भैया, एकदम सही सोच रहे हैं, एक काम वाली लगा लेनी चाहिए हमें। अबे काम वाली नहीं, मैं तो तेरी शादी की बात कर रहा था। हैं? ना बाबा ना, मेरी शादी की बात कहाँ से आ गई? भाभी मैं सारे बर्तन धो दूँगा, सारा खाना बना दूँगा, पर यह सजा मत दिलवाओ यार। <laughs> अरे क्या हो गया, इतना क्यों घबरा रहा है? आज नहीं तो कल शादी तो करनी है। भैया शादी मतलब कलेश, शादी मतलब टेंशन, शादी मतलब रोज की किचकिच।
अच्छा मतलब तू कहना चाहता है कि अंकिता कलेश करती है।
नहीं नहीं, भाभी की बात अलग है, लेकिन ज़रूरी है क्या कि भाभी जैसी ही लड़की मिल जाएगी मेरे लिए?
भैया, वैसे एक बात कहूँ, जब बीवी आ जाती है ना तो फिर सबसे अच्छी पत्नी ही लगती है।
अरे यार आप सब तो पीछे ही पड़ गए, मुझे नहीं करनी शादी वादी अभी, मैं जा रहा हूँ सोने।
सुनील की बात सुनकर माला, अनिल और अंकिता हंसने लगे तो वहीं सुनील शर्मा कर वहाँ से चला गया। इसी तरह कुछ और दिन बीत गए और फिर एक दिन। हाँ सुनील, बताया नहीं तूने।
क्या नहीं बताया माँ?
लड़की वड़की देखना शुरू करें फिर।
अरे माँ, फिर वही बात। कहा ना मुझे शादी नहीं करनी।
हम्म मैं समझ गई मम्मी जी। हो ना हो सुनील भैया ने अपने लिए कोई लड़की पहले से ही पसंद रखी है।
नहीं भाभी, ऐसी कोई बात नहीं है।
देखा देखा, सुनील भैया हकला रहे मतलब ज़रूर दाल में कुछ काला है। अब बता भी दो सुनील भैया। अंकिता के लाख ज़ोर देने पर भी सुनील उस वक्त कुछ नहीं बोला, लेकिन फिर अगले दिन।
भाभी वो आपसे कुछ बात करनी थी।
हाँ बोलो ना भैया।
भाभी वो मेरे ऑफ़िस में ना एक लड़की है।
हम्म मैं तो पहले ही समझ गई थी। जल्दी बताओ, क्या नाम है उसका?
अ, संजना। भाभी बड़ी अच्छी लड़की है वो। पर मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि भैया और मम्मी से कैसे बात करूँ।
अरे सुनील भैया तो मैं कब काम आऊँगी? आप बिल्कुल चिंता मत करो, पर पहले उसकी फ़ोटो तो दिखाओ जरा।
हाँ है ना, पर वो आप जितनी सुंदर नहीं है।
अरे बस करो, मक्खन लगाना तो कोई आपसे सीखे। एक बार संजना घर आ जाएगी ना, तब भाभी को पूछोगे भी नहीं।
अरे नहीं नहीं भाभी, मैं तो बस यही चाहता हूँ कि वो आपकी देवरानी बनकर नहीं, आपकी बहन बनकर आए और आप दोनों मिलकर इस घर को स्वर्ग बना दें।
अरे बाप रे, इतनी दूर की सोच ली। फिर मौका मिलते ही अंकिता ने अपने पति अनिल और सास माला से संजना के बारे में बात की और फिर कुछ दिनों के बाद धूमधाम से सुनील और संजना की शादी हो गई। अब संजना घर की छोटी बहू बनकर आ गई और फिर हेलो मैम, क्या कहा? मैम, अरे मैं तुमसे प्रोफेशन में सीनियर ज़रूर हूँ, पर रिश्ते में हम देवरानी जेठानी हैं। तो फिर मैं आपको क्या कहकर बुलाऊं? अरे भाभी बोलो ना। हम्म ठीक है भाभी। हाँ ये हुई ना बात। अच्छा ये बताओ अभी क्या कर रही हो तुम? मैं ग्राफिक डिज़ाइनर हूँ ग्लोबल डिज़ाइन कंपनी में। वाह दैट्स ग्रेट. पैकेज तो ठीक ही दे रहे होंगे वो। हाँ भाभी, वही छह लाख का पैकेज है अभी। अब अच्छा बढ़िया है। काफ़ी देर बात करने के बाद अंकिता संजना के कमरे से बाहर चली गई। दरअसल संजना अंकिता से तीन चार साल छोटी थी, लेकिन उसकी तनख्वाह अंकिता के बराबर थी। पहले ही दिन अंकिता को ये बात खटक गई कि संजना उससे छोटी होने के बावजूद उसके बराबर कमाती है और फिर अगले दिन। आहा हा मेरा तो जीवन सफल हो गया। मेरी दोनों बहुएँ कितने प्यार से सबके लिए नाश्ता बना रही हैं। भगवान इन दोनों को हर बुरी नज़र से बचाए। ये हमेशा ऐसे ही मिलजुल कर रहे हैं। माला भले ही भविष्य के हसीन सपने देख रहे थे, लेकिन उसके घर की ये शांति आने वाले तूफ़ान को ज़्यादा दिनों तक रोक नहीं पाई। दरअसल अंकिता और संजना कई मामलों में एक दूसरे से अलग थीं। खाने को लेकर दोनों की पसंद कभी मेल नहीं खाती थी और बस यहीं से दोनों के बीच तकरार शुरू हो गई और फिर एक दिन।
संजना, एक मिनट, तुम कल बना लेना उपमा। क्यों भाभी, क्या हुआ, कल क्यों? अरे मैं सबके लिए देसी घी का हलवा बना रही हूँ तो सूजी मुझे चाहिए। देखो भाभी, मैं तो नहीं खाऊँगी हलवा, मुझे तो उपमा ही खाना है, तो ये सूजी तो मुझे ही लगेगी। इस छोटी सी बात पर देवरानी जेठानी में भयंकर बहस छिड़ गई। ये देखकर उनकी सास माला ने अपना माथा पीट लिया, पर ये तो सिर्फ शुरुआत थी। सुनो, मुझे तुम्हें एक बात बतानी थी।
आ, देखो भाभी की बुराई के अलावा कुछ कहना हो तो बताओ।
वैसी कोई बात नहीं है, एक्चुअली मैं जॉब चेंज कर रही हूँ।
क्यों? कहाँ?
क्रिएटिव ऐप में, वहां से ऑफर था तो मैंने ओके कर दिया।
क्या कहा? क्रिएटिव ऐप पर? वहां तो अंकिता भाभी।
हाँ हाँ, तो वो क्या उस कंपनी की मालकिन है? मुझे अच्छा ऑफर मिला तो मैंने हाँ कर दी। परसों ज्वाइनिंग है मेरी।
अच्छा, हे भगवान, पता नहीं अब क्या होगा।
संजना और अंकिता की घर में बिल्कुल नहीं पड़ती थी और अब तो उन दोनों का ऑफिस भी एक ही हो गया था। दो दिन बाद जब संजना अपने नए ऑफिस पहुंची तो उसे वहां देखकर अंकिता हैरान रह गई। उसने संजना के गले में जैसे ही कंपनी का I card देखा तो वो भड़कती हुई सीधे अपने बॉस जॉन के केबिन में जा पहुंची। सर ये सब क्या है?
आ, क्या हुआ अंकिता?
ये इस लड़की को यहाँ किसने जॉब दी?
इसे आ, संजना को? ओ ओ ओ she is really brilliant. पर तुम इसे कैसे जानती हो?
अब सर ये मेरी देवरानी है, एक नंबर की मक्कार और चालू लड़की है ये, प्लीज आप इसे फायर कर दीजिए।
नो, मैं ऐसा नहीं कर सकता। उसने इंटरव्यू में बहुत अच्छा परफॉर्म किया है एंड उसका एक्सपीरियंस भी बढ़िया है। मैंने बहुत सोच समझकर उसे चूज किया है।
अपने बॉस की बात सुनकर अंकिता कुछ नहीं कह पाई और पैर पटकते हुए वापस अपने डेस्क पर आ गई। उसी दिन से अंकिता इस जुगाड़ में लग गई कि कैसे वो बॉस के सामने संजना के नंबर कम करे और उसे वहां से भगाए। तो वहीं संजना ये सब समझ रही थी और अपनी जेठानी की हर चाल का मुंह तोड़ जवाब देने को तैयार थी। तो अब तक जो घर का हाल था वही अब ऑफिस का भी हो गया। छोटे छोटे मसले बहुत बड़े होने लगे और दोनों के बीच ऑफिस में खूब कहासुनी होने लगी। और फिर एक दिन,
अंकिता, संजना, मैंने तुम दोनों को एक साथ एक नए प्रोजेक्ट के बारे में डिस्कस करने के लिए बुलाया है। क्लाइंट को सबसे बेहतरीन ऐप चाहिए, उसके लिए कुछ सैंपल्स भेजने हैं। तो मैंने इस काम के लिए टोटल चार टीमें बनाई हैं और उन्हीं में से एक है तुम दोनों की टीम। जानता हूं तुम दोनों एक दूसरे को पसंद नहीं करती, लेकिन लेकिन अपनी इस लड़ाई को तुम दोनों अपने घर तक ही रखो तो बेहतर होगा। मुझे तीन दिन के अंदर ऐप का पूरा डिजाइन चाहिए, तो या तो मिलकर बढ़िया काम करो या फिर दोनों एक साथ रिजाइन कर दो।
बॉस का ये फैसला ना तो संजना को मंजूर था और ना ही अंकिता को, लेकिन दोनों में से किसी को भी अपनी नौकरी भी नहीं गंवानी थी। काफी देर तक आमने सामने दोनों चुपचाप बैठी रही, जबकि दूसरी टीमें अपना काम शुरू भी कर चुकी थी और उन्हें देखकर संजना ने कहा, भाभी बात साफ है कि नौकरी मुझे भी करनी है और आपको भी, तो बस इस बार के लिए एक दूसरे को बर्दाश्त करना ही पड़ेगा। मिलकर काम करने के अलावा और कोई ऑप्शन नहीं है हमारे पास। हम्म, पर बॉस मैं ही रहूंगी। हाँ हाँ ठीक है, तो अब जब आप ही बॉस बन ही रही हो तो फिर बताओ कैसे शुरू करें। बिना मन के अंकिता और संजना को हाथ मिलाना पड़ा, लेकिन दोनों की ये मजबूरी कब खुशी में बदल गई दोनों को खुद पता नहीं चला।
दरअसल प्रोफेशनली दोनों ही बहुत काबिल थी और दोनों ने जब आपसी मतभेदों को साइड करके एक साथ काम पर फोकस किया तो वाकई दोनों ने कमाल कर दिखाया और उनकी ऐप का डिज़ाइन कंपनी के क्लाइंट को बहुत पसंद आया और फिर
Dear all please clap for Ankita and Sanjana. इनकी वजह से इतनी बड़ी डील हमें मिल गई और इसीलिए ये दोनों इंक्रीमेंट की हकदार हैं। Well done both of you please clap for them
ये देखकर संजना और अंकिता बहुत खुश हुई और फिर थोड़ी देर बाद उनकी डेस्क पर, वैसे भाभी, हम घर में भी एक टीम की तरह काम कर सकते हैं। हाँ सोच तो मैं भी यही रही थी। ऐसा करेंगे, सारा काम बांट लेंगे। जैसे यहाँ किया था, और एक दिन तुम्हारी पसंद का खाना बना लेंगे और एक दिन मेरी चॉइस का। हाँ ये ठीक रहेगा। इसके बाद से देवरानी जेठानी के झगड़े का हो गया दी एंड। क्योंकि साथ में बिना झगड़े कैसे काम करना है, ये उन दोनों ने सीख लिया था। और इसी के साथ ऑफ़िस के बाद अब घर में अंकिता और संजना एक टीम में हो गई। और ये देखकर, क्यों रे सुनील, ये कौन से बाबा हैं जिन्होंने ये चमत्कार कर दिखाया?
अरे मैं सुना है बहुत पहुँचे हुए बाबा है। <laughs> हाँ जय हो बॉस बाबा की। क्यों भैया? <laughs>